नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel art gyan-kala में। और आज आप देख रहे हैं कि मैंने पीछे कुछ लिखा हुआ है और ये क्या लिखा हुआ है, जैसा कि मैंने बताया था कि मैं आप लोगों के लिए कुछ Question-Answer लेकर आने वाली हूँ, तो वही Question-Answer आज मैं कुछ लेकर आई हूँ। स्पेशली यूजीसी नेट की भी डेट आ चुकी है और एडमिट कार्ड भी जल्दी डाउनलोड आपके हो जाएंगे, अपलोड कर दिए जा रहे हैं, अभी प्रोसीजर चल रहा है। और देखिए डेट धीरे धीरे सभी एग्जाम की भी आ रही है पास आपके, तो आपने तैयारी भी स्टार्ट कर दी होगी, त्योहार भी मनाया जा चुका है, दिवाली भी निकल चुकी है। तो इसके बाद इसीलिए मैं आपके लिए कुछ Question-Answer लेकर आई हूँ ताकि हमारी प्रिपरेशन का थोड़ा सा तरीका चेंज हो जाए। तरीका ही नहीं, जो आपकी प्रैक्टिस है वो प्रॉपर तरीके से हो जाए। तो उसके लिए कुछ Question-Answer करने पड़ते हैं। उन Question-Answer को मैं आज लेकर आई हूँ, तो उन Question-Answer को देखेंगे। और जिन लोगों को मेरी क्लास लेनी है, मैंने न्यू बैच अभी ज्वाइन किया है और इसके बाद एक वीडियो भी आप मेरा देखेंगे, जो आपके जो भी कमेंट्स थे उन कमेंट्स पर जो नेक्स्ट रहेगा उन कमेंट्स पर हम चर्चा करेंगे। सो जिनको अभी क्लास लेना है वो मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं nine five double nine six seven zero two double zero पर। नया बैच अभी शुरू हुआ है क्योंकि डीएसएसबी का भी एग्जाम है, तो डीएसएसबी वाले भी तैयारी कर रहे होंगे। तो डीएसएसबी में प्रागे ये जो पाश्चात्य कला आपकी नहीं आती है, लेकिन यूजीसी नेट वालों के लिए पाश्चात्य कला आती है। पाश्चात्य कला एक बहुत बड़ा पार्ट है। तो पाश्चात्य कला में प्रश्न किस तरीके से आते हैं, स्पेशली मैं ये कहना चाहूंगी उनके लिए जो पीजीटी में पीजीटी का एग्जाम अभी आगे देंगे या दे रहे हैं, या फिर उत्तराखंड का जो एलटी का आता है, या और भी स्टेट में जिनमें पाश्चात्य कला आती है, और भी बहुत सारे एग्जाम हैं ऐसे। तो पाश्चात्य कला में प्रश्न कैसे आता है, अब देखिए जो प्रश्न मैं आपको बता रही हूँ यहाँ से कुछ ना कुछ आपको मिल ही जाएगा। तो देख लेते हैं सबसे पहले पाश्चात्य कला में सबसे पहला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक चित्रों का विषय क्या है। तो प्रागैतिहासिक चित्रों, देखिए यहाँ ये प्रश्न कैसे है, ये इस प्रश्न को हम इस दृष्टि से देखेंगे, मतलब ये ना तो इंडियन, ये इंडियन art में भी जुड़ जाएगा आपका और वेस्टर्न art में भी, ये दोनों से जुड़ा है। कैसे जुड़ा है, यहाँ पर ये नहीं लिखा है कि यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रकला, ना ही ये लिखा है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला। तो यहाँ पर जो चीज है आपकी उसको देखेंगे, ये लिखा सीधा सीधा प्रागैतिहासिक चित्रों का विषय क्या है। ठीक, तो प्रागैतिहासिक चित्र दोनों में है, आपकी भारतीय चित्रकला में भी है और आपकी पाश्चात्य चित्रकला में भी है। अब इसमें क्या देखना है, तो ये दोनों के लिए है। कैसे है, आपने एक चीज देखी होगी, मैं मैंने पाश्चात्य कला भी आप लोगों को पढ़ाया है। तो पाश्चात्य कला और भारतीय प्रागैतिहासिक कला और यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला में बहुत सारी चीजें कॉमन आपको देखने को मिलती है। जैसे उनको रंग, उनके रंग बनाने का जो तरीका है वो बिल्कुल सेम था, उनके रंग भी सेम थे, उनके चित्रों में भी काफी डिफरेंस नहीं था देखने को हमें मिलता है, और उनके जो विषय थे वो भी सेम थे। कैसे, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का जो विषय था वह क्या था, आखेट था।
और यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का विषय भी क्या था? आखेट था। मतलब दोनों जो चित्र बनाते थे उनका एक ही विषय था और क्या था? आखेट के चित्र बनाना, और आखेट ही उनका मेन विषय था। सो यहीं पर हम दोनों चीजें देखेंगे। ये जो प्रश्न मैं लेकर आई हूँ, फर्स्ट प्रश्न, ये दोनों में आपका मिलता है। कैसे मिलता है देखेंगे। पहला है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रों, भारतीय प्रागैतिहासिक भी कह सकते हैं, और खाली प्रागैतिहासिक चित्रों का विषय क्या है, अगर ये प्रश्न दे दिया तो ये प्रश्न दोनों से जुड़ता है। ठीक, कैसे? पहला है, इसका ऑप्शन देख लेते हैं, पशु, दूसरा मानव, तीसरा पक्षी, चौथा उपरोक्त सभी। तो इसमें आपने ये देखा उन्होंने पशुओं के चित्र बनाए थे, राइट है। मानव के चित्र बनाए थे, ये भी करेक्ट है। पक्षियों के चित्र बनाए थे, ये भी करेक्ट है। उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, किस किस के चित्र बनाए थे इन्होंने, पशु, मानव, पक्षी या उपरोक्त सभी बनाएंगे। ठीक है, तो क्या आना चाहिए यहाँ पर, उपरोक्त सभी, क्योंकि यहाँ इसके भी चित्र मिलते हैं, इसके भी मिलते हैं, इसके भी मिलते हैं, तो ये हो जाएगा उपरोक्त सभी। आपने जो पूरी प्रागैतिहासिक चित्रकला अभी तक पढ़ ली है उसमें ये सारे चित्र आपको मिलते हैं। ठीक है, और ये सब मिलते हैं तो आप सीधा सीधा टिक कर देंगे उपरोक्त सभी। और ये दोनों के लिए है, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए भी और यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए भी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है बांसुरी बजाता ओझा कहाँ अंकित है? ये चित्र है बांसुरी बजाता ओझा। भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला में आपने खाली ओझा के चित्र पढ़े हैं कि मनुष्य के सर पर चोंच, इस तरह के चित्र आपने देखे होंगे। ऐसे ही सेम क्या है, ओझा के चित्र उसमें दो तीन जगह मिलते हैं भारतीय चित्रकला में। लेकिन यहाँ पर प्रागैतिहासिक चित्रकला की, यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रकला की अगर बात की जाए तो यहाँ पर बांसुरी बजाता ओझा कहाँ पर अंकित है, कौन सी गुफा में अंकित है, मतलब त्राई फेयर्स की गुफा में है, लास्को में है, या अल्टामीरा या फिर पिंडाल की गुफा में है। कौन सी गुफा में हमें मिलता है बांसुरी बजाता ओझा? तो बांसुरी बजाता जो ओझा हमें दिखाई देता है इसका चित्र, वो मिलता है हमें गुफा संख्या, गुफा त्राई फेयर्स की गुफा में। कहाँ मिलता है? त्राई फेयर्स की गुफा में बांसुरी बजाता ओझा। तो राइट किसको करेंगे? त्राई फेयर्स में। ठीक है, नेक्स्ट है थ्री, घायल महिष किस गुफा में अंकित है? देखिए त्राई फेयर्स का आपको ध्यान आ रहा होगा, ये गुफा मैंने आपको बताई थी, त्राई फेयर्स अथवा तीन भाइयों की गुफा इसको कहा जाता है। तो नाम से जहां भी त्राई फेयर्स आ जाता है सीधा सीधा माइंड में एक चीज आ जानी चाहिए, त्राई फेयर्स अर्थात तीन भाइयों की गुफा, तीन भाइयों के नाम पर इसका नाम रखा गया था त्राई फेयर्स की। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है घायल महिष किस गुफा में अंकित है? तो घायल महिष को करेंगे किस गुफा में अंकित है। नाम दिए है गुफा के, पहला अल्टामीरा, दूसरा लास्को, तीसरा त्रायफेयर्स या गरगास। तो त्रायफेयर्स में आप समझ चुके हैं कौन सा चित्र हो चुका था, बांसुरी बजाता ओझा, ठीक है। अब घायल महिष किस गुफा में आता है? तो घायल महिष आता है लास्को की गुफा में, ठीक है। लास्को की गुफा क्योंकि ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रही है, अल्टामीरा के साथ साथ लास्को भी इंपॉर्टेंट है। इसकी खोज कहाँ पर हुई थी? 12 सितंबर 1940 ईस्वी को इसकी खोज की गई थी, ठीक है। लास्को गुफा की खोज की गई थी। और ये खोज किसने की थी? तो ये खोज एक 18 वर्षीय युवक के माध्यम से हुई थी। ये एक 18 वर्षीय युवक ने इसकी खोज की थी। क्या नाम था उस युवक का? मार्सेल रेबिटेट, जिसने लास्को की खोज की थी। मार्सेल रेबिटेट ने मास्को गुफा की, सॉरी, लास्को गुफा की खोज की थी, ठीक है। तो घायल महिष का चित्र हमें कहाँ से मिलता है? लास्को से मिलता है। अब हम आ जाते हैं दूसरा बात, प्रागैतिहासिक काल का सिस्टाइन चैपल किसे कहा जाता है? तो प्रागैतिहासिक काल को अगर हम देखें तो प्रागैतिहासिक काल का सिस्टाइन चैपल, मतलब सिस्टाइन चैपल आप जानते हैं, अभी आप आगे आपने पढ़ा होगा, मैंने शायद आपको पढ़ाया नहीं पढ़ाया मुझे ध्यान नहीं है, बट मुझे इतना पता है कि आप सिस्टाइन चैपल का नाम आते ही आप समझ जाते हैं। सिस्टाइन चैपल पर बहुत सारे भित्ति चित्र बने हुए हैं, ठीक है। तो इसको मतलब उसमें चारों तरफ चित्र ही आप देखेंगे, उसकी छतों पर चित्र काफी बड़ी संख्या में बने हुए हैं। और उसमें कब पूछा यह जाता है कि वो जो सिस्टाइन चैपल है, किसकी प्रागैतिहासिक काल का सिस्टाइन चैपल किस गुफा को कहा जाता है, ठीक है। तो प्रागैतिहासिक काल का जो सिस्टाइन चैपल है पिंडाल को कहा जाता है, तकदा ओदोवर्थ को कहा जाता है, अल्टामीरा को कहा जाएगा या लास्को को कहा जाएगा, किसको कहा जाएगा इसमें? तो देखिए प्रागैतिहासिक काल का सिस्टाइन चैपल एक ही गुफा को इसमें कहा जाता है, जिसका नाम क्या है आप भी समझ गए होंगे, अल्टामीरा गुफा। क्या है? अल्टामीरा गुफा, ठीक। सर्वप्रथम चित्र उत्तरी स्पेन की अल्टामीरा गुफा है, मार्क कर लेंगे इस पे, राइट आंसर है इसका अल्टामीरा गुफा। अब देखिए अल्टामीरा गुफा में लगभग कितने चित्र हैं? 150 चित्र हैं। ये शायद मैंने आपको जब पढ़ाया है तब भी मैंने आपको ये चीज समझाई होगी कि यहाँ पर लगभग 150 चित्र की संख्या में हमें मिलते मिलते हैं, जो अल्टामीरा की गुफा है। और यहाँ पर महिष, महिष का भी चित्र अंकित है, ठीक है, बाइसन आक्रमण करता हुआ महिष है। और ये गुफा की जो छत है ये मैंने बताया होगा आपको 6 से 7 फीट ऊंची है, ठीक। अब हम आते हैं नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन पर, प्रागैतिहासिक चित्र संसार में सर्वप्रथम कहाँ बनाए गए हैं? ये प्रश्न आपसे पूछ ले, प्रागैतिहासिक चित्र संसार में सर्वप्रथम कहाँ बनाए गए? अल्टामीरा में, लास्को में, तराई फेयर्स में या पिंडाल की गुफा में? तो आपको, आपने जो सबसे ज्यादा गुफा पढ़ी है तो वो आपने अल्टामीरा ही पढ़ी है। देखिए प्रश्न क्या है, अब पीजीटी में, यूपी पीजीटी की अगर मैं बात करूं तो पीजीटी में जो प्रश्न पूछा जाता है वो ऐसे नहीं पूछा जाता जैसे पहले पूछा जाता था। मतलब आप कहीं से भी पूछ लेता। पहले कुछ चीजें फिक्स थी, कुछ टॉपिक फिक्स थे कि सिर्फ यहीं से प्रश्न आएगा, लेकिन अब फिक्स कुछ भी नहीं है, अब कहीं से भी प्रश्न आ जाता है। तो सारा ही कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। मान के चलिए कि एक एक्सपर्ट की जरूरत है, टीचर बनने के लिए आपको एक एक्सपर्ट बनना पड़ेगा, तो पहले एक्सपर्ट बनने के लिए डीप स्टडी आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे प्रागैतिहासिक चित्र संसार में सर्वप्रथम कहाँ बनाए गए? अल्टामीरा, लास्को, त्राइफेयर्स या पिंडाल की गुफा में। तो सबसे पहले जो चित्र संसार में सर्वप्रथम बनाए गए थे वो अल्टामीरा में। मतलब आपको ये समझ में आ गया होगा, जब संसार की बात की जा रही है तो इसका मतलब जो भारतीय प्रागैतिहासिक चित्र हैं वो इनके बाद के हैं। अगर आप ये चीज सोच रहे हैं तो ये बिल्कुल सही है, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्र जो हैं वो इनके बाद के हैं। मैंने आपको ये चीज बताई जरूर थी कि कहीं ना कहीं इन्होंने हमारी ही चित्रकला से कॉपी किया है, ठीक है। लेकिन ये आपका, आप इसका अगर समय देखेंगे तो ये प्राचीन चित्र है, मतलब हमारी भारतीय चित्रकला से भी प्राचीन ये चित्र है, ठीक है। तो इस तरह से ये सब इसी तरह के प्रश्न हैं, इनको आप जरूर स्टडी करेंगे। जो नेक्स्ट वीडियो मेरा मिलेगा आपको वो मिलेगा, क्योंकि मैं देख रही हूँ कुछ लास्ट जो हमने कमेंट किया, जो वीडियो मेरा था मोटिवेशन वाला, उस पर कुछ कमेंट्स आए हैं, तो उनके जवाब आपको मिलने चाहिए। उनके कुछ क्वेश्चंस भी हैं उसमें, तो उनके बारे में मैं लेकर आऊँगी। उसमें कुछ जवाब ऐसे भी हैं, मैं देख रही हूँ कि जो, जो अभी स्टूडेंट हैं वो वेट कर रहे हैं कि जो आने वाली न्यू वैकेंसी है वो कब आएगी, उसका वेट कर रहे हैं। तो ज़्यादा आपको मैं मानती हूँ कि अब समय का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, हो सकता है जल्दी ही आपके सामने आ जाए। तो इस तरह से हम कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। तब तक आप इसको स्टडी करेंगे और अपनी तैयारी प्रॉपर।